Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए कॉपीराइट फ्री इमेजेस को गूगल से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और उन इमेजेस का क्रेडिट आपको कैसे अपनी वीडियो के अंदर देना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको ये सीखना है कि कॉपीराइट फ्री म्यूजिक कैसे डाउनलोड करते हैं तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन दोनों में दे दूंगा, आप वहां से जाके ईजिली उसे सीख सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। इसमें मैंने क्रोम ब्राउज़र ओपन किया हुआ है। इसमें हमें सबसे पहले यहाँ पे टाइप करना है W W W dot Google dot com, enter कर देना है। फ्रेंड्स, ये आप अपने फ़ोन से भी कर सकते हैं, उसमें भी आपको सेम स्टेप्स को फॉलो करना है जो मैं आपको बता रहा हूँ। उसमें भी आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है, जैसे आप कोई भी इमेजेस चाहते हैं गूगल से, जैसे कोई भी सिटी की ले लेता हूँ मैं, मुंबई की ले लेता हूँ, तो मुंबई लिख के एंटर कर दिया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप, हमें यहाँ पे ये जो इमेजेस का आइकन दिख रहा है और लिखा हुआ है, इस पे ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ से आपके सामने सारी इमेजेस खुल के आ जाएंगी इसकी। ये आप देख सकते हैं मुंबई शहर की अलग-अलग जगह की फ़ोटोज़ आ गई हैं। अब यहाँ पे कुछ पिक्चर्स ऐसी हैं जिसमें कॉपीराइट है और कुछ पिक्चर ऐसी हैं जिनको कॉपीराइट नहीं आएगा, जिनको हम यूज़ करेंगे अगर अपनी वीडियो में, तो वो हमें कैसे सिलेक्ट करना है उसके लिए यहाँ पे आपको ये देख सकते हैं सेटिंग के बगल में यहाँ पे टूल्स का एक ऑप्शन मिलता है, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन आ गए, size, colour, type, time, usage rights. तो हमें यूजेज राइट्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस और कॉमर्शियल के लिए आ गया। तो हमें इसमें क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस यूज़ कर लेना है। इसको हम जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो हमारे सामने कुछ अलग इमेजेस खुल के आ जाएंगी। ये आप देख सकते हैं, ये वो इमेजेस हैं जिन्हें हम अपनी वीडियोस के अंदर यूज़ कर सकते हैं, बस हमें इनका क्रेडिट देना पड़ेगा। जैसे हमें कोई भी यहाँ से कोई भी एक पिक्चर पसंद आ जाए, जैसे हमें ये वाली पिक्चर पसंद आ जाए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पिक्साबे वेबसाइट से है। ये वाली पिक्चर हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। आपको डाउनलोड करना तो आता ही होगा। इस फोटो के ऊपर हमें राइट क्लिक करना होता है और यहाँ से सेव इमेज एज करना होता है। तो आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे ये आपके सिस्टम के अंदर डाउनलोड हो जाएगी और फ़ोन में भी ऐसी ही होती है। तो इसमें अब आपको जैसे पिक्साबे से ली गई है ये वाली इमेजेस। तो आपको यहाँ पे क्रेडिट देने के लिए क्या करना होगा, आपको ये इमेज आपको लिखना होगा वहाँ पे इमेज और फिर इस वेबसाइट का नाम लिखना होगा और फिर इसका यहाँ से यूआरएल जो यहाँ पे ये देख रहा है आपको शेयर करने का ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से इसका यूआरएल आपको कॉपी कर लेना है। अभी इसमें यहाँ पे यूआरएल आ जाएगा नीचे, ये आ गया यूआरएल। तो आपको इस यूआरएल को कॉपी कर लेना है, यहाँ से लिंक कॉपीड हो गया, इस पर क्लिक करते ही यहाँ से इसको कैंसिल कर देंगे। तो मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ, आपको अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर ये लिखना है। जिस वीडियो में आपने ये इमेज यूज़ करी है उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नीचे क्या लिखना है, इमेजेस। अगर बहुत सारी इमेजेस यूज़ करी हैं तो इमेजेस फ्रॉम, जैसे एक इमेज करी है तो यहाँ पे मैं एक के लिए ही बता देता हूँ, इमेज फ्रॉम दिस, इस वेबसाइट का नाम पिक्साबे, इसको ब्रैकेट में कर सकते हैं आप वेबसाइट के नाम को पिक्साबे, आगे भी लिखा होगा इसमें कुछ, पिक्साबे ही है, ठीक है, पिक्साबे डॉट कॉम भी लिख सकते हैं वैसे, पर हम इतना ही लिख दें वो भी काफ़ी है। नीचे इसका लिंक जो हमने कॉपी किया था उसे पेस्ट कर देंगे। तो ये चीज़ आपको अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर नीचे वहाँ पे मेंशन करनी है। इसका मतलब ये है कि आपने ये पिक पिक्साबे से ली है तो आप उसको क्रेडिट दे रहे हैं इसका, तो आपके ये वीडियो के अंदर कोई भी कॉपीराइट की शिकायत नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियोस के लिए, इसको यहाँ से हटा देता हूँ, तो इस तरीके से आप अपनी वीडियोस के लिए कोई भी कॉपीराइट फ्री इमेज गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं और उसे अपनी वीडियो के अंदर यूज़ कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.